हेलो गाइज, एक बार फिर से मेरे चैनल Online Vikash में आप लोगों का स्वागत है। जो नए हैं, जो पुराने हैं, सभी का स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताने चाह रहा हूं कि ssc के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है जो कि 7 मई 2021 को जारी किया गया है। उसमें CHSL, CGL और जो GD का एग्जाम फॉर्म आने वाली थी उसके बारे में बताया गया है और नोटिस निकाला गया है। तो, तो आज मैं आप लोग को यही दिखाऊंगा और यही आप लोग को पढ़ के बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं क्या है नोटिस। उससे पहले जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा के रखिए ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए देखते हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे ये नोटिस, यही नोटिस है जो कि ssc के द्वारा जारी किया गया है 7 मई को। तो देखिए क्या है नोटिस में, आप लोग को मैं पढ़ के दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे तो ssc लिखा हुआ है, देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट नोटिस क्या है, देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है। In view the surge in COVID nineteen cases the commission has decided to postpone the following examination till further order. मतलब कुछ दिनों के लिए ये सभी एग्जामिनेशन आप लोग को दिख रहा होगा, तो ये सभी एग्जामिनेशन को क्या किया जाता है, पोस्टपोन किया जाता है। तो देखिए क्या क्या कौन कौन सा एग्जामिनेशन पोस्टपोन्ड है ये भी मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ और आप लोग को दिख रहा होगा अच्छी तरह से। तो देखिए फर्स्ट में जो कि फिलहाल चल रहा था 12 अप्रैल से CHSL का एग्जाम टीयर 1 का, तो उसको पोस्टपोन किया गया है। और देखिए क्या लिखा है, तो notify date of the examination, मतलब कब नोटिफाई किया जाएगा, मतलब एग्जाम होगा कब से या नहीं होगा, ये कब नोटिफाई किया जाएगा, 21 या 22 मई को नोटिफाई किया जाएगा। और फिलहाल जो स्टेटस है वो पोस्टपोन्ड है दोस्तों। और फिर देखिए रिमार्क्स क्या लिखता है, for candidate who had opted their centre is West Bengal, मतलब कौन लोग के लिए ये किया जाएगा, जो वेस्ट बंगाल, ठीक है, वेस्ट बंगाल जिसका भी मतलब सेंटर पड़ता है उन लोगों के लिए। फिर देखिए जो दूसरा एग्जाम है वो क्या है, देखिए दूसरा एग्जाम CGL यानी कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का जो टीयर 1 का जो एग्जामिनेशन होनी थी, जो 2020 में अप्लाई हुआ था फॉर्म, तो उसके लिए जो एग्जामिनेशन का जो कुछ भी नोटिस नोटिफाई किया जाएगा वो 29 मई से लेकर के 7 जून के बीच मतलब नोटिफाई किया जाएगा। और जो अभी का जो स्टेटस है वो पोस्टपोन है दोस्तों। तो ये है CHSL और CGL का। और फिर आप लोग सभी लोग जान रहे होंगे कि अभी किसका आने वाला था, GD का, यानी कि जनरल ड्यूटी का मतलब आने वाला था, आ, ये क्या बोलते हैं उसको, फॉर्म आने वाला था।
तो फॉर्म आने वाला था, तो देखिए क्या है, उसके लिए क्या नोटिस निकाला गया है यहाँ पे देखिए। The date of notification of the following examination has also be postpone till further order. मतलब ये जो जीडी का जो फॉर्म आने वाली थी उसको भी पोस्टपोन किया गया है। तो देखिए क्यों, कब तक किया गया है, कब नोटिफाई फिर से किया जाएगा वो इसमें नहीं दिया है, लेकिन देखिए क्या लिखा है। तो सीरियल नंबर है, नेम ऑफ the examination, तो देखिए क्या लिखा है, कांस्टेबल जीडी, ठीक है, जो कि फॉर्म आने वाला था। In C A P F N I A S S F and rifleman GD in Assam rifles examination 2021 का जो ये आने वाला था। तो कब आने वाला था, एक बार था 25 मार्च को निकलने वाला था। 25 मार्च को नहीं निकलने के बाद फिर से नोटिस निकाला गया कि फर्स्ट वीक ऑफ मई को, मतलब मई का फर्स्ट वीक में निकलेगा फॉर्म, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। देखिए इसको भी क्या कर दिया गया है, पोस्टपोन कर दिया गया। प्रेजेंट जो स्टेटस दिखा रहा है वो पोस्टपोन्ड है। तो आप सभी लोग का बहुत ही इंतजार होगा कि कब आएगा जीडी का। तो इसका जैसे ही आएगा तो हम आप लोग को मैं बता दूंगा कि बना वीडियो बना के डाल दूंगा, या फिर आप लोग को कुछ भी करके मतलब नोटिस पहुंचा दूंगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को दबा के रखिए। जैसे ही आता है आप लोग को मैं तुरंत वीडियो बना करके डाल दूंगा, आप लोग के पास नोटिस पहुंच जाएगा। तो ये देखिए फिर और क्या लिखा हुआ है, देखिए नीचे में देखिए क्या लिखा हुआ है। तो देखिए और क्या क्या लिखा हुआ है, क्या नोटिस निकाला गया है SSC के द्वारा। तो थ्री में देखिए, तीन नंबर में क्या है, fresh date of postponed examination and notify of examination will be announce by the commission in due course after assessing the situation. मतलब जैसे ही सिचुएशन, मतलब सिचुएशन को देखते हुए uh, मतलब अगर एग्ज़ाम लेने दिया जाएगा uh, तो फिर मतलब आप लोग को नोटिफिकेशन मतलब भेज दिया जाएगा, ऐसा बोल रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेश डेट जैसे ही निकलेगा निकालेगा फिर आप लोग को नोटिस मिल जाएगा। तो वही अगर आप लोग चाहते हैं कि मेरे द्वारा मिले और आप लोग नाम मतलब छूटे, तो यही बेल आइकन को दबा के रखिएगा और चैनल का सब्सक्राइब करके रखिएगा जो लोग नए हैं। बस इतना कीजिएगा, फटाक से आपका मोबाइल में यूट्यूब पे आ जाएगा मैसेज, ठीक है। जैसे ही आता है मैं अपडेट करता रहूँगा, क्योंकि जीडी का बहुत ही ज़रूरी है। मुझे बहुत तो लोगों ने पूछ रहा है कि मतलब कब आएगी एग्ज़ाम, मतलब इसका ये फॉर्म कब आएगी और जो सीजीएल का एग्ज़ाम है वो कब होगी, मतलब इस तरह का बहुत सारा कमेंट आते रहता है मेरे पास। तो जीडी का जैसे ही आएगा, ये है जीडी का, वैसे ही मैं आप लोग को बता दूंगा। तो चौथा नंबर देख लीजिए लीजिए चौथा नंबर में क्या लिखा हुआ है, the candidate are requested to visit the website of the commission from time to time for further update. तो कह रहा है कि जैसे ही मतलब आप लोग सभी लोग के पास तो मोबाइल फ़ोन है, तो कह रहा है कि टाइम टू टाइम मतलब समय समय पे क्या करना है आप लोग को ssc का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर देखते रहना है, ताकि कुछ भी नोटिफिकेशन आए तो आप लोग को सबसे पहले मतलब दिख जाए, आप लोग को इन्फॉर्म मिल जाए, ठीक है। तो उतना नहीं कीजिएगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जरूर मैं आप लोग को हर ssc से रिलेटेड मतलब नोटिस डालता रहूँगा। जैसे कि यहाँ पे है तीन एग्जामिनेशन के बारे में लिखा हुआ है, तो ये है फर्स्ट में CHSL है, तो CHSL के लिए भी मैं बना दूंगा वीडियो जैसे ही मतलब नया डेट आता है वैसे ही। और जो CGL है, CGL के लिए भी मैं बना दूंगा नया डेट जो भी आएगा, अभी तो आया नहीं, आएगा तो वही जो कि यहाँ पे नोटिफाई किया जा रहा है, मतलब इक्कीस पाँच को से बाईस पाँच के बीच किया जाएगा। और जो CGL का है वो उनतीस पाँच से लेकर के सात छः के बीच मतलब नोटिफाई किया जाएगा। और इसका तो इसका तो पता नहीं, फिलहाल पोस्टपोन्ड है, ठीक है। तो पोस्टपोन्ड है तो बहुतों लोगों का कमेंट आ रहा था, मेरे को कॉल करके पूछ रहे थे कि कब आएगा भाई बता थोड़ा। तो अभी तो पोस्टपोन्ड है भाई। जो लोग भी मेरा वीडियो देख रहे हो, जो लोग भी कमेंट किए थे, तो उन लोगों के को बताना चाहूँगा कि अभी पोस्टपोन्ड है, अभी एग्जामिनेशन फॉर्म जो फॉर्म भराएगी GD का वो अभी नहीं आ पा रहा है, ठीक है। जब भी आता है मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा। तो यही अपडेट था आज का, जो कि ssc के द्वारा निकाला गया था नोटिस। तो जो लोग चाहते हैं कि मेरे द्वारा नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे ssc से लेकर मतलब और भी वैकेंसी से रिलेटेड, तो वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को दबा कर रखिए। आप लोग को वीडियो देखने के धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।